दोस्तों, फ्रांस के DGA और MBDA कंपनी के बीच में भविष्य के एक बहुत बड़े हथियार के डेवलपमेंट को लेकर हाल ही में एक समझौता हुआ है और ये है future anti ship and cruise missile. Report में बताया जा रहा है कि फ्रांस के लिए MBDA कंपनी के द्वारा भविष्य के anti ship and cruise missile के डेवलपमेंट का काम किया जाएगा और इसका कॉन्ट्रैक्ट MBDA कंपनी को फ्रांस के DGA मतलब डायरेक्टरेट जनरल ऑफ आर्मामेंट के तरफ से दिया गया है। असल में इस बात का जानकारी फ्रांस के DGA के तरफ से हाल ही में ही एक ट्वीट के द्वारा दिया गया और साथ ही साथ ये भी बताया गया कि इन मिसाइलों के डेवलपमेंट असल में MBDA और यूके के डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आने वाले Defence Equipment and Support मतलब DE&S के साथ मिलकर जॉइंटली हो रहा है। असल में दोस्तों, इस तरीके के मिसाइल के डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट को फ्रांस के तरफ से साल 2017 में ही लॉन्च कर दिया गया था, जिसे future future missile antinavire future missile के नाम दिया गया था और प्रोजेक्ट के अंतर्गत साल 2030 तक एक नया जनरेशन के deep strike and anti ship missile के डेवलपमेंट करना है। रिपोर्ट के मुताबिक इन मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए मार्क 41 वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों का इस्तेमाल होगा, जो कि Royal Navy के Type 26 frigates में इस्तेमाल होता है और साथ ही साथ French Navy के लिए इन मिसाइलों के लॉन्च का प्लेटफॉर्म के रूप में काम करेगा Sylver A70 cell, जो कि मार्क 41 के जैसे ही एक तरीके का वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम है। बताया जा रहा है कि ये जो मिसाइल है इसका डिजाइन और डेवलपमेंट इसीलिए किया जा रहा है ताकि साल 2030 से French और ब्रिटिश फोर्स में इस्तेमाल होने वाले एयर लॉन्च, स्कैल्प और Storm Shadow जैसे मिसाइलों के साथ साथ एयरक्राफ्ट और जहाजों में इस्तेमाल होने वाले Exocet और Harpoon जैसे anti-ship मिसाइलों के रिप्लेसमेंट किया जा सके। दोस्तों, इसके अलावा MBDA की तरफ से फ्रांस और ब्रिटेन के और एक ज्वाइंट वेंचर को भी आगे बढ़ाया जा रहा है, जिसे complex weapon innovation technology partnership कहा जाता है। असल में ये जुलाई 2021 में अनाउंस किया गया एक मिसाइल रिसर्च प्रोजेक्ट है, जो कि फ्रांस और यूके के अंदर ज्वाइंट वेंचर में बनाए जाने वाले सबसे बड़े प्रोजेक्टों में से एक है। इवन इसके प्राइम कोऑर्डिनेटर MBDA को ही रखा गया है, जो यूके और फ्रांस दोनों के लिए ही प्रोजेक्ट के अंतर्गत हथियारों का निर्माण करेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।